धोलावीरा को भारत का 40वां यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल बनाया गया है। इससे पहले आपने उनतालीसवां देखा होगा, हाल ही में ही शामिल किया गया था, वो है आपका रमप्पा मंदिर, जिसे आप लोग रुद्रेश्वर मंदिर भी कहते हैं। इसे मिलाकर अब आप देखेंगे कि भारत में 40 विश्व धरोहर स्थल हो चुके हैं। और धोलावीरा के बारे में आप लोगों ने इतिहास में जरूर पढ़ा होगा, ये Gujarat में पड़ता है स्थल, समझ रहे हैं आप लोग। तो याद रखिए इस क्लास में हम लोग क्या करेंगे, एक तो आपका धोलावीरा के बारे में विस्तार से हम लोग बात कर लेंगे। एक जो समिति है यूनेस्को की, जो इन्हें स्वीकार करती है, एक्सेप्ट करती है, उस पर भी हम लोग कुछ पॉइंट देख लेंगे। और यूनेस्को के बारे में भी हम लोग कुछ जान लेंगे। और आपका Gujarat तो है ही, तो Gujarat पे भी कुछ पॉइंट आपको बता देंगे। अगर वहाँ से भी क्वेश्चंस आता है तो आप लोग आराम से उसे भी सॉल्व करने की स्थिति में पहुँच जाओगे। और वैसे भी आप देख रहे हैं कि आज जो हमारे देश के शीर्ष पद हैं, टॉप पद हैं, उस पर Gujarat ही, Gujarat के ही लोग विराजमान हैं। अब आप लोग गृह मंत्री साहब को देख लीजिए, आप लोग प्रधानमंत्री साहब को देख लीजिए, दोनों लोग Gujarat से आते हैं, आप जानते हैं। और याद रखिए इस तरह के क्वेश्चंस आपके प्रीलिम्स में भी बन जाते हैं, फिर चाहे वो स्टेट PCS का प्रीलिम्स हो या आपका यूपी UPSC यानी कि सिविल सर्विस का प्रीलिम्स हो, या फिर आप देखते हैं कि वनडे एग्जाम में भी डायरेक्ट क्वेश्चंस भी बन जाता है। और यहाँ तक कि लिखित परीक्षा में भी इससे रिलेटिव क्वेश्चंस आ गए हैं कई बार और आते रहते हैं। तो जितने भी आपके देश में स्थल हैं उनके बारे में कहाँ हैं, इनके बारे में विशेषताएं क्या हैं, ये आप लोगों और इन्हें कब शामिल किया गया है, ये सभी पॉइंट आप लोग याद रखिएगा। और अगर आप लोग स्टेट एग्जाम देते हैं तो उसके लिए अपने स्टेट में जितने भी हैं उन्हें जरूर याद रखना, क्योंकि क्वेश्चंस उनसे भी आपकी परीक्षाओं में पूछ लेता है। तो धोलावीरा भारत का आप देखेंगे चालीसवां, कौन से नंबर का, चालीसवां यूनेस्को विश्व धरोहर स्थल बना है। और कच्छ का रण Gujarat में स्थित हड़प्पाकालीन स्थल धोलावीरा से संबंधित भारतीय नामांकन को यूनेस्को ने विश्व धरोहर की सूची में शामिल किया है इसे। और इसमें देखेंगे आप लोग कि इसे शामिल करने के बाद भारत में टोटल कितने हो गए, 40। इसमें आप देखेंगे 32 तो आपके सांस्कृतिक हो गए, 7 आपके प्राकृतिक हो गए, एक आपका मिश्रित संपत्ति हो गया। तो इन 40 को भी आप लोग याद रखिए, 32 इसमें आपके सांस्कृतिक और इसमें 7 आप देखेंगे आपके प्राकृतिक और एक है आपका मिश्रित। केंद्रीय संस्कृति मंत्री ने कहा है कि अब उनके पास 40 या इससे अधिक विश्व धरोहर स्थल हैं। और इसके अलावा आप देखेंगे इटली, स्पेन और जर्मनी, चीन व फ्रांस हमसे ऊपर है, तो इनमें हमारी गिनती लगभग होने लगी है।
देखिए आप लोग, ये आपको देखने को मिलेगा यहाँ धोलावीरा, लेकिन यहाँ आप लोगों को समझ में नहीं आ रहा होगा, यहाँ आप लोग अच्छी तरह से देख सकते हैं। देखिए ये है हमारा प्यारा भारत, इसमें आप देखेंगे Gujarat आपको दिखाई देगा, ये है Gujarat. इसकी अगर हम लोग राजधानी की बात करें तो आप देखेंगे गांधीनगर है, और आपको मालूम होना चाहिए इससे स्टेट का दर्जा 1 मई 1960 को दिया गया था। अगर यहाँ हम लोग बात करें विधानसभा सीटों की तो आप देखेंगे कि एक सौ बयासी सीटें देखने को मिलेगी, एक सौ बयासी, ठीक है। राज्यसभा सीटों की बात करें तो 11 सीटें देखने को मिलेगी। लोकसभा सीटों की बात करें तो 26 देखने को मिलेंगी। कितनी? 26 सीटें देखने को मिलेंगी लोकसभा में। और इससे लगे हुए अगर आप, आप राज्य देखें तो यहाँ महाराष्ट्र हो गया, मध्य प्रदेश हो गया, राजस्थान हो गया। यहीं आप देखेंगे कि आपका दादरा और नागर हवेली और दमन द्वीप दे, भी देखेंगे, ये आपका अरब सागर है, ठीक है। और यहाँ पाकिस्तान से भी Gujarat की सीमा लगती है, याद रखिए। अंतर्राष्ट्रीय सीमा किससे लगती है? पाकिस्तान से। तो ये पॉइंट आप लोग, कुछ पॉइंट आप लोग याद रखिएगा जरूर। तो यहाँ आप लोग यहाँ भी देख सकते हैं, ये कुछ आप स्थल भी देख सकते हैं आके देख लीजिएगा, कभी जाएं तो घूम के भी आए, देखाएं क्या हाल है। यह स्थल आप देखेंगे Gujarat के कच्छ जिले के मचाऊ तालुका में मासर और मानहर नदियों के मध्य अवस्थित है। कई बार आप देखेंगे डायरेक्ट ही क्वेश्चंस बन जाता है कि जो धोलावीरा है ये किस जिले में है Gujarat के, या फिर पूछ लेगा किस राज्य में है, तो याद रखिए कच्छ जिले में, कहाँ? Gujarat में। जो आपकी मा, मासर और मानहर नदी है इसके मध्य आपको, इसके बीच आपको देखने को मिलेगी। अगर इसकी बात आती है खोज किसने की थी, तो याद रखिए जगत जगतपति जोशी ने उन्नीस सौ सड़सठ अड़सठ में की थी, लेकिन इसका विस्तार से उत्खनन होता है उन्नीस सौ नब्बे इक्यानवे में। कौन करवाता है? रविंद्र सिंह बिष्ट। इन दोनों नामों को भी आप लोग याद रखिएगा। अब बात आती है कि धोलावीरा में क्या खास है, इसकी विशेषताएं क्या है। हो सकता है आपसे मुख्य परीक्षा में यही क्वेश्चंस पूछ ले कि हाल ही में आपका धोलावीरा को यूनेस्को की विश्व विरासत स्थलों में शामिल किया गया है, इसके इसके ऊपर आपको टिप्पणी करना है। तो आप लोग टिप्पणी आप शुरू में तो यही कहेंगे कि इसे शामिल किया गया है और चालीसवां स्थल है, और इसके बारे में विशेषताएं तो यहाँ आप लोगों को लिखनी होगी, तो ये आप लोग लिख सकते हैं। धोलावीरा नगर तीन प्रमुख भागों में विभाजित था, जिसमें आप देखेंगे दुर्ग भाग, फिर आप देखेंगे मध्यम नगर, फिर आप देखेंगे निचला भाग। मध्यम नगर केवल धोलावीरा में ही पाया गया है। यह संभवतः प्रशासनिक अधिकारियों एवं महत्वपूर्ण नागरिकों के लिए प्रयुक्त यानी कि रहने में उपयोग होता होगा। दुर्ग में अगर हम बात करें तो अति विशिष्ट लोगों के लिए रहे होंगे, जबकि निचले अगर हम बात करें आमजनों के लिए तो यहाँ कोई आप कह सकते हैं कि आम लोग रहते होंगे। एक तरह से आप लोग समझ सकते हैं दुर्ग भाग में, यानी कि आप समझिए एक तरह से महलों में अच्छे ही कुछ अति विशिष्ट जो अति महत्वपूर्ण हो, महत्वपूर्ण व्यक्ति हो, वही निवास करते होंगे। मध्यम में आप समझ सकते हैं कि एक तरह से जो प्रशासनिक अधिकारी रहे होंगे और भी जो महत्वपूर्ण नागरिक होंगे वो रहते होंगे। लेकिन निचले में, सबसे निचले भाग में कौन रहता होगा? आम व्यक्ति, हम और आप जैसे। तीनों भाग एक नगर आयताकार प्राचीर के भीतर सुरक्षित थे। यानी कि आप देखिए कि आप किसी कॉलोनी में रहते हैं, उसके चारों तरफ आप देखें एक बाउंड्री उठ जाए तो उसी की बात की जा रही है। इस बड़ी प्राचीर के अंतर्गत भी अनेक छोटे छोटे क्षेत्र स्वतंत्र रूप से मजबूत एवं दुर्भेद्य प्राचीरों से सुरक्षित किए गए थे। इन प्राचीर युक्त क्षेत्रों के जाने के लिए भव्य एवं विशाल प्रवेश द्वार बने थे। तो ये भी आप लोग यहाँ की विशेषता देख सकते हैं। धोलावीरा नगर के दुर्ग भाग एवं मध्यम भाग के मध्य अवस्थित तीन सौ तिरासी इंटू सैंतालीस मीटर की एक भव्य इमारत के अवशेष भी मिले हुए हैं। इसे आप लोग क्या कह सकते हैं? स्टेडियम कह सकते हैं। और स्टेडियम बनाया गया है। इसके चारों ओर दर्शकों के बैठने के लिए सीढ़ियां बनी हुई थी। तो आप समझ सकते हैं कुछ इस तरह, इस तरह का खेल भी होता होगा कि लोग, सभी लोग शामिल होकर एक तरह से बैठ के देखते भी होंगे। इसी उद्देश्य से इसका निर्माण किया गया होगा, यही अंदाजा लगा सकते हैं ना हम लोग। तो यहाँ आप देखेंगे कि पाषाण स्थापत्य के उत्कृष्ट नमूने भी मिले हैं। पत्थर के भव्य द्वार, वृत्ताकार स्तंभ आदि से यहाँ की पाषाण काल में निपुणता का परिचय मिलते हैं। और पॉलिश युक्त पाषाण खंड भी बड़ी संख्या में आपको यहाँ से देखने को मिलेंगे, और जिनसे विदित होता है कि पत्थर पर ओज लाने की कला से धोलावीरा के कारीगर सुविज्ञ थे, यानी कि परिचित थे। तो आप समझ सकते हैं कि उस समय हमारे यहाँ से भी बेहतर कारीगर रहे होंगे। धोलावीरा से सिंधु लिपि के सफेद खड़िया मिट्टी के बने दस बड़े अक्षरों में लिखे एक बड़े अभिलेख पट्ट की छाप भी मिली है। यह संभवतः आप देखेंगे विश्व के प्रथम सूचना पट्ट का प्रमाण है। और इसमें आप देखेंगे इस प्रकार धोलावीरा एक बहुत बड़ी बस्ती थी और जिसकी संख्या लगभग बीस हजार से भी बीस हजार थी और मोहनजोदड़ो से आधी मानी जा सकती है। हड़प्पा सभ्यता उद्भव एवं पताओं की विश्वसनीय जानकारी हमें भी धोलावीरा से ही मिलती है। जल स्रोत सूखने और नदियों की धारा में परिवर्तन के कारण इसका विनाश हुआ है। आप सभी जानते हैं कि हड़प्पा सभ्यता के पतन का एक कारण यह भी माना जाता है कि बरसात कम हुई होगी और नदियों की धारा बदल गई होगी।
Gujarat के कच्छ जिले के मचाऊ तालुका में मानसर और मानहर नदियों के मध्य अवस्थित है। ये हम लोग पहले भी देख चुके हैं। सिंधु सभ्यता का एक प्राचीन और विशाल नगर है जिसमें दीर्घकालीन स्थापत्य के प्रमाण मिले हैं। इसका अन्वेषण आप लोग देख ही चुके हैं और लेकिन विस्तृत यानी कि विस्तार से रविंद्र सिंह बिष्ट द्वारा इसका उत्खनन करवाया गया था, तो ये भी याद रखिएगा। यहाँ आप देखेंगे कि सोलह विभिन्न आकार के प्रकार के जलाशय भी मिले हैं जो एक अनूठी जल संग्रहण व्यवस्था का चित्र प्रस्तुत करते हैं। इनमें आपका दो का उल्लेख भी है, इन्हें भी आप लोग देख लीजिएगा। एक बड़ा जलाशय दुर्ग भाग के पूर्व में क्षेत्र में बना हुआ था। जलाशय मतलब कहने का मतलब एक तरह से आप लोग जल भरने वाली जगह को कह सकते हैं। यह लगभग आप देख सकते हैं कि सत्तर इंटू चौबीस इंटू सात दशमलव पचास मीटर था और कुशल पा, कुशल पाषाण कारीगरों ने इसका तटबंधन किया था। और इसके उत्तरी भाग में नीचे उतरने के लिए पाषाण की निर्मित इकतीस सीढ़ियां भी बनी थी, यानी कि पूरा एक तरह से स्ट्रक्चर संभाल के बनाया गया था जिसमें आप लोग नीचे भी जा सकते हैं। अगर वहीं आप लोग दूसरा अगर देखें जलाशय तो ये पंचानवे इंटू ग्यारह दशमलव बयालीस इंटू चार मीटर का था और यह दुर्ग भाग के दक्षिण में आपको देखने को मिलेगा। इन टंकियों से पानी वितरण के लिए लंबी लंबी नालियां भी बनी हुई थी। आप भी देखते हैं ना कि आप भी एक टंकी रहती है, उससे आप देखते हैं कि आपके एक तरह से कनेक्शन होते हैं। इसी तरह से आप उस समय भी देख सकते हैं। और आप समझिए कि हजारों साल पहले, लगभग आप देख सकते हैं चौबीस पच्चीस हजार पच्चीस सौ साल पहले की बात हो रही है, तो क्या रहा होगा। और इन्हें शिलाओं को काटकर बनाया गया था और इस तरह के रॉक कट आर्ट का यह संभवतः प्राचीनतम उदाहरण है, यानी कि सबसे पुराना। इसके कुछ साक्ष्य भी मिले हैं, इन्हें भी देख लीजिए आप लोग। अनेक जलाशय के प्रमाण भी मिले हैं यहाँ से, निर्माण के पत्थर के साक्ष्य भी मिले हैं, पत्थर पर चमकीला पैलेस पॉलिश भी मिला है और त्रिस्तरीय नगर योजना भी मिली हुई है। अपने समय में क्षेत्रफल की दृष्टि से भारतीय सैंधव स्थलों में सबसे बड़ा शहर कहलाता है। और यहाँ की आप देखेंगे कुछ साक्ष्य और घोड़े की कलाकृतियां के अवशेष भी यहाँ से आपको मिले हुए हैं और श्वेत पॉलिशदार पाषाण खंड भी मिले हैं, जिससे पता चलता है कि सैंधव लोग पत्थरों पर पॉलिश करने की कला से भी परिचित थे। सैंधव लिपि के दस ऐसे अक्षर प्रकाश में आए जो काफी बड़े हैं और विश्व की प्राचीन अक्षरमाला में महत्वपूर्ण स्थान भी रखते हैं। एक तो क्या है कि इस समय की जो लिपि है उसके बारे में पढ़ा नहीं जा सकता है, कोई पढ़ नहीं पाया है, इसलिए हमारे पास लिखित साक्ष्य नहीं है। हम लोग इन्हीं पत्थरों के साथ आप देखिए यहाँ जो भी जीवाश्म मिले हुए हैं या फिर आप कह सकते हैं जो घर मिले हुए हैं, जो महल मिले हुए हैं, जो ये जलाशय मिले हुए हैं, इन्हीं से हम लोग इस समय की जानकारी इकट्ठी करते हैं। ठीक है, तो ये तो हुई आपकी धोलावीरा के बारे में एक सामान्य जानकारी।
और याद रखिए, जब हम लोगों ने आपका रुद्रेश्वर मंदिर के बारे में बात की हुई थी तो उसमें समिति को हम लोगों ने पहले ही बता दिया था और आपका UNESCO के बारे में, तो मुझे लगता है कि आप लोगों ने वो देखी होगी, तो शुरू में बताने का कोई कारण भी नहीं बनता। अगर आपने देखी है तो आप लोग यहाँ से ख़त्म कर सकते हैं। लेकिन अगर वो समिति और UNESCO UNESCO के बारे में अगर नहीं जाना है तो आगे हम लोग उसके बारे में भी जान लेते हैं अच्छे से। अगर हम लोग इस समिति के बारे में बात करें, इसे आप लोग वर्ल्ड हेरिटेज कमेटी के नाम से भी जानते हैं, तो इसमें आप लोग याद रखिएगा इसकी बैठक हर साल होती है। क्या होती है? हर साल होती है, यानी कि साल में एक बार होती है जरूर। इस समिति में अभी समय के पक्षकारों देशों से 21 प्रतिनिधि शामिल होते हैं और इस प्रतिनिधियों प्रतिनिधि सदस्यों का चुनाव 6 साल का होता है। अब आप देखिए कि आपके सिविल सर्विस में डायरेक्ट ही क्वेश्चंस बन जाएगा कि विश्व धरोहर समिति के बारे में निम्न कथनों में से कौन सा कथन सही है। आपसे पूछेगा इसकी बैठक एक साल में एक बार होती है, बैठक साल में एक बार होती है या दो बार, या फिर पूछे आपसे कि इसके कितने पक्षकार हैं और कितने देशों के प्रतिनिधि इसमें भाग लेते हैं, तो 21 आपको याद रखना होगा। इन प्रतिनिधि सदस्यों का चुनाव कितने साल के लिए होता है? 6 साल के लिए होता है। तो ये भी आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। और अगर हम लोग इस समिति के कार्यों की बात करें तो विश्व विरासत अभिसमय का कार्यान्वयन करना और विश्व विरासत कोष से वित्तीय सहायता आवंटित करना, किसी स्थल को विश्व विरासत सूची में शामिल किए जाने के संबंध में विश्व धरोहर समिति का निर्णय अंतिम होता है। इस पॉइंट को भी याद रखिएगा। यह समिति विश्व विरासत सूची में शामिल स्थलों के संरक्षण की स्थिति पर रिपोर्ट की जांच करती है और इन स्थलों को संकटपन्न विश्व विरासत की सूची में रखने या हटाने के विषय पर निर्णय भी लेती है। ये हो गई आपकी विश्व धरोहर समिति की कार्यों की बात हो गई। यहीं अगर आप लोग विश्व धरोहर स्थलों के संरक्षण की बात करें तो संयुक्त राष्ट्र शैक्षणिक, वैज्ञानिक एवं सांस्कृतिक संगठन, जिसे आप लोग क्या कहते हैं, UNESCO कहते हैं। क्या कहते हैं? UNESCO कहते हैं। और इसके बारे में आपको मालूम होगा कि इसकी स्थापना हुई थी 16 नवंबर 1945 को। कहाँ हुई थी? लंदन, यूनाइटेड किंगडम में। लेकिन इसका आपका हेडक्वार्टर, मुख्यालय कहाँ देखने को मिलेगा? पेरिस, फ्रांस में। ठीक है, ये दोनों पॉइंट याद रखिएगा जरूर। UNESCO का उद्देश्य होता है कि मानव के लिए महत्वपूर्ण समझी जाने वाली पूरे विश्व में सांस्कृतिक प्राकृतिक विरासत स्थलों की पहचान करना, उनकी सुरक्षा और संरक्षण को प्रोत्साहित करना। विश्व धरोहर स्थलों का संरक्षण विश्व सांस्कृतिक और प्राकृतिक विरासत के संरक्षण से संबंधित अभिसमय नामक एक अंतर्राष्ट्रीय संधि हुई थी और इस संधि को UNESCO द्वारा 1972 में अपनाया गया था। कब? उन्नीस सौ बहत्तर में।
अगर हम बात करें कि ये स्थल आखिर किस तरह से नामांकन प्रक्रिया से गुजरते हैं, तो सबसे पहले तो आप देखेंगे कि किसी देश द्वारा अपने महत्वपूर्ण सांस्कृतिक और प्राकृतिक स्थलों को एक दस्तावेज में सूचीबद्ध किया जाता है और इस दस्तावेज को संभावित सूची में शामिल किया जाता है। अभी कुछ समय पहले आप लोगों ने सुना भी होगा कि भारत ने 9 स्थल एक दस्तावेज में एक तरह से सूचीबद्ध करके भेजे थे। उसमें आप देखेंगे कि 6 स्थलों को संभावित सूची में शामिल किया गया था। इसके बाद क्या होगा, इसके बाद आप देखेंगे कि इस सूची में से कुछ स्थलों को का चयन करके उन्हें एक नामांकन फाइल में रखा जाएगा। फिर स्मारक और स्थलों पर अंतर्राष्ट्रीय परिषद और विश्व संरक्षण संघ द्वारा नामांकन फाइल में शामिल स्थलों का आकलन किया जाएगा। जैसे आप मान लीजिए कि अभी हमारे पास 6 आपके संभावित सूची में जोड़े गए हैं, इनमें से हम कुछ स्थलों को आगे फिर भेजेंगे। उस पर आप देखेंगे कौन विचार करे, स्मारक एवं स्थलों पर अंतर्राष्ट्रीय परिषद और विश्व संरक्षण संघ। अगर उसे लगता है कि ये जो भी नियम उसने बनाए हुए हैं उसके अनुरूप है, तो वो उसे आगे क्या करेगा, किसी भी देश के द्वारा संभावित सूची में शामिल स्थलों से भिन्न स्थलों को नामित नहीं किया जा सकता है। यानी कि यहाँ कहने का मतलब यही है कि मान लीजिए कि आपकी 6 संभावित सूची में शामिल है, आप क्या करें कि इन 6 को ना भेजकर किसी 7वें को भेज दें जो इस सूची में शामिल ही नहीं था, तो उसे रिजेक्ट कर देंगे। ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। आपको 6 जो संभावित सूची में शामिल हैं इन्हीं में से आपको भेजना होगा आगे। और आकलन के पश्चात आप देखेंगे ये संस्थाएं विश्व धरोहर समिति को अपनी सिफारिश प्रस्तुत करती हैं। जो आपकी विश्व धरोहर समिति है इसका जो भी निर्णय होगा वो अंतिम होता है। तो इस तरह से आपके 40 अभी तक शामिल हो चुके हैं और इन 40 को आप लोग याद रखिएगा, एक से दो बार पढ़िएगा आराम से, आपको याद हो जाएंगे। ज़्यादा आपको टेंशन भी नहीं लेना है और रटना भी नहीं है, अपने आप आप देख सकते हैं कि याद हो जाएगा। और इन सभी स्थलों के बारे में आप इतिहास में पढ़ते रहते हैं, बस आपको थोड़ा फोकस देना होगा, ठीक है। और याद रखिए ये ऐसा टॉपिक है जिससे आपके क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते हैं। अब फिर चाहे महत्वपूर्ण संगठनों को ले लीजिए आप लोग, UNESCO, W T O, W H O, समझ रहे हैं आप लोग, इनसे क्वेश्चन हमेशा पूछे जा रहे हैं आजकल, तो याद रखिएगा इसके बारे में। चलिए मिलते हैं हम लोग आगे।